आज कश्मीर का पुलवामा पुरे देश को पढ़ाने में महत्पपुन भूमी का निभा रहा है। आज देश भर में बच्चे अपना हुंबर करते हैं, नोट्स बनाते हैं, तो कहीं न कहीं इसके पीछे पुलवामा के लोगों की कड़ी महनत भी है। कश्मीर घाटी पुरे देश की करीब करीब 90 प्रतिशत पैंसिल स्लेट लकडी की पट्टी की मांग को पुरा करती हैं, और उसमें बहुत बड़ी हिस्सेदारी पुलवामा की है, एक समय में हम लोग विदेशों से पैंसिल के लिए लकडी बंगाते थे, लेकिर अब हमारा प शेत्र से देश को आत्मनिर भर बना रहा है, वास्ताव में पुलवामा के ये पैंसिल स्लेट्स स्टेट्स के बीच के गैप्स को कम कर रहे हैं, गाटी की चिनार की लकडी में हाई मोश्चुर कंटेंट और सॉप्टनेस होती हैं, जो पैंसिल के निर्मार के लिए उसे सब से सुटेबल बनाती हैं, पुलवामा में उखु को पैंसिल विलेज के नाम से जाना जाता है, यहां पैंसिल स्लेट्स निर्मार की कई इकाईया हैं जो रोजगार उपलब्त करा रही हैं, और इनमें काफी संख्या में महिलाये काम करती हैं, साथियों पुलवामा की अपनी और खुद को उसके प्रती समर्पित कर दिया, ऐसे ही करमट लोगों में से एक हैं मंजूर एहमद अलाई, पहले मंजूर भाई लकडी काटने वाले एक सामाने मद्दूर थे, मंजूर भाई कुछ नया करना चाहते थे, ताकि उनके आने वाली पीडियां गरीबी में न जी उन्होंने अपनी पुस्तेनी जमीन बेच दी और एपल भुडन बॉक्स यानि सेव रखने वाले लकडी के बखसे बनाने की उनिट शुरू की, वे अपने छोटे से बिजनेस में जुटे हुए थे, तब ही मंजूर भाई को कही से पता चला कि पैंसिल निर्माण में उप्योग शुरू किया गया है, ये जनकरी मिलने के बाद मंजूर भाई ने अपनी उद्यमिता का परिचे देते हुए कुछ फेमस पैंसिल मैनुफेक्टरिंग यूनिट्स को पॉपलर वुडन बॉक्स के आपूरति शुरू की, मंजूर जी को ये बहुत फायदेमन लग और उनकी आमर ने भी अच्छी खासी बढ़ने लगी, समय के साथ उन्होंने पैंसिल स्लेट मैनुफेक्टरिंग मसिनरी ले ली और उसके बाद उन्होंने देश की बड़ी-बड़ी कंपनियों को पैंसिल स्लेट की सर्प्लाई शुरू कर दी, आज मंजूर भाई के इस ब मैं समेथ पुलवामा के महनतकस भाई बहनों को और उनके परिवारवानों को उनकी प्रसोंसा करता हूँ, आप सब देश के यंग मैंड्स को सिक्षित करने के लिए अपना बहुमुली योगदान दे रहे हैं।